नमस्ते छात्रों, एक बार फिर आपका स्वागत है YouTube channel IndiaOldDays में। आज हम इस वीडियो में गुप्तकालीन मंदिरों की विशेषताओं के बारे में अध्ययन करेंगे। तो देखिएगा, यदि आप लोगों ने IndiaOldDays को सब्सक्राइब नहीं किया तो करें ताकि आपको नए नोटिफिकेशन मिले। बेल आइकन दबाएं और हमारे यूट्यूब जो चैनल है इस पे जो भी वीडियो हैं वो एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है, अतः आप वीडियोज़ को लाइक और शेयर करें ताकि आपके फ्रेंड्स तक भी एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण सूचनाएं पहुंच सकें, उनको एग्जाम में सहयोग मिल सके। ठीक है, तो देखिएगा, पढ़ते हैं गुप्तकालीन मंदिर। गुप्त काल में संपूर्ण उत्तर भारत में हमें अद्भुत कलात्मकता दिखाई देती है। कला की विविध विद्याओं जैसे वास्तु, स्थापत्य, चित्रकला, मृदभांड, मृदभांड कला आदि इस युग में विकसित हुई। धर्म एवं कला का समन्वय स्थापित हुआ तथा कला पर से विदेशी प्रभाव क्रमशः समाप्त हो गया था। ठीक है, अब देखिएगा वास्तुकला, मंदिरों की जो वास्तुकला है वो कैसी थी। गुप्तयुगीन वास्तुकला के सर्वोत्तम उदाहरण मंदिर हैं। वस्तुतः मंदिर के अवशेष हमें इसी काल से मिलने लगते हैं। गुप्तकालीन मंदिरों की कुछ सामान्य विशेषताएं हैं जो इस प्रकार से हैं, देखिएगा। कई बार क्वेश्चन पूछ भी लेते हैं तो आप इस वीडियो को अच्छे से देखिएगा। गुप्तकालीन मंदिरों का निर्माण सामान्यतः एक ऊंचे चबूतरे पर हुआ था, जिन पर चढ़ने के लिए चारों ओर से सीढ़ियां बनाई गई थी। प्रारंभिक मंदिरों की छतें चपटी होती थी, किंतु आगे चलकर शिखर भी बनाए जाने लगे। मंदिर के भीतर एक चौकोर अथवा वर्गाकार कक्ष बनाया जाता था, जिसमें मूर्ति रखी जाती थी। यह मंदिर का सबसे महत्वपूर्ण भाग था, जिसे गर्भगृह कहा जाता था। गर्भगृह तीन ओर से दीवारों से घिरा होता था, जबकि एक और प्रवेश द्वार बना रहता था। पहले गर्भगृह की दीवारें सादी होती थी, किंतु बाद में चलकर उन्हें मूर्तियों तथा अन्य अलंकरणों से सजाया जाने लगा। गर्भगृह के चारों ओर ऊपर से आच्छादित प्रदक्षिणा पथ बना होता था। गर्भगृह के प्रवेश द्वार पर बने चौखट पर मकर वाहिनी गंगा और कूर्म वाहिनी यमुना की आकृतियां उत्कीर्ण मिलती हैं, जो गुप्त कला की अपनी विशेषता है। ऊपर से ऊपर के सिरापट तथा पार्श्व भाग में भी हंस, मिथुन, स्वास्तिक, श्रीवृक्ष, मंगल कलश और शंख, पद्म आदि पवित्र मांगलिक चिन्हों एवं प्रतीकों का भी अंकन किया गया है। द्वार के अलंकरण के संबंध में वराह मिहिर का मत है कि द्वार शाखा के चौथाई भाग में प्रतिहारी अर्थात द्वारपाल तथा शेष में मंगल विहग, श्रीवृक्ष, स्वास्तिक, घट, मिथुन, पत्रवल्ली आदि का अंकन का उल्लेख किया गया है।
पहले गर्भगृह के सामने एक स्तंभ युक्त मंडप बनाया जाता था, किंतु बाद में चलकर इसे गर्भगृह के चारों ओर बनाया जाने लगा। द्वार स्तंभ अलंकृत होते थे, जिनमें पूर्ण कलश की आकृति बनी रहती थी। कलश कलश से पुष्प बाहर निकलते हुए दिखाई देते हैं। मंदिर के वर्गाकार स्तंभों के शीर्ष भाग पर चार सिंहों की मूर्तियाँ एक दूसरे से पीठ सटाए हुए बनाई गई हैं। गर्भगृह में एक गर्भगृह में केवल मूर्ति स्थापित रहती थी, उसमें उपासकों के एकत्र होने का कोई स्थान नहीं बनाया गया था। गुप्तकाल के अधिकांश मंदिर पाषाण मंदिर पाषाण निर्मित हैं, केवल भीतरगांव तथा सिरपुर के मंदिर ही ईंटों से बनाए गए हैं। ठीक है, तो गुप्त काल के ज़्यादातर मंदिर हैं वो पत्थरों से निर्मित हैं, लेकिन भीतरगांव का मंदिर तथा सिरपुर का मंदिर है वो ईंटों से बनाया गया है, ये आप ध्यान में रखिएगा। अब देखिएगा गुप्त काल के कुछ प्रमुख मंदिर इस प्रकार से हैं। सबसे पहले साँची का मंदिर। सांची भारत के मध्य प्रदेश राज्य के रायसेन जिले में बेतवा नदी के तट पर स्थित एक छोटा सा गांव है। यहाँ कई बौद्ध स्मारक हैं जो तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व से बारहवीं शताब्दी के बीच के काल के हैं। सांची के महास्तूप के दक्षिण पूर्व की ओर बने इस मंदिर को मंदिर संख्या सत्रह कहा जाता है। यह गुप्त काल का प्रारंभिक मंदिर है जिसका आकार छोटा है, छत सपाट है, गर्भगृह चौकोर है तथा इसके सामने छोटा स्तंभ युक्त मंडप बना हुआ है। स्तंभों पर घंटाकृति तथा शीर्ष बने हुए हैं। मंदिर नंबर सत्रह को गुप्त मंदिर के रूप में जाना जाता है और दक्षिण में महान स्तूप की ओर स्थित है। सांची में लगभग चार शताब्दियों से निर्मित एक छोटा मंदिर है और सादगी और भव्यता का उत्कृष्ट उदाहरण है। अभ्यारण्य आंगन के की पत्थर की चिनाई के साथ कवर किया गया है जो बहुत महीन और साफ है और गर्भगृह की छत की ऊंचाई पोर्टिको या हॉल की छत से थोड़ी अधिक है। इस प्रावधान के माध्यम से वर्षा जल की निकासी और नींव का एक सुरक्षा उपाय है। चार खंभे अधिक कॉम्पैक्ट हैं और अच्छी तरह से नक्काशीदार हैं। यह मंदिर वास्तव में उत्कृष्ट काल का है और अनुग्रह, एकता, समरूपता और महिमा द्वारा चिन्हित है। बहुत ही सरल संरचना और नक्काशी और सजावटी काम सिर्फ छत और बीम के जोड़ों पर है। एक उल्टे कमल को ऊर्ध्वा ऊर्ध्वाधर खंभे में रखा गया है। मुख्य और छोटे शेरों की को पीछे की ओर बिठाया जाता था और छत और स्तंभ के बीच एक समर्थन बनाता है। पूरी संरचना सरल है जिसमें कोई कठिनाई नहीं है, जबकि एक पुरातात्विक व्यक्ति ने समझाया कि डिजाइन सरल है, लेकिन यह पता लगाने के लिए कि रूपरेखा बहुत जटिल है।
यह मंदिर प्रारंभिक बौद्ध मंदिर और गुप्तकालीन काल का मंदिर है। अब आयताकार गर्भगृह में कोई छवि नहीं है। सांची को एक धार्मिक और स्थापत्य विरासत भी माना जाता है। यह सिर्फ महान स्तूप के करीब स्थित है और अन्य ऐतिहासिक खंडहर आसपास के क्षेत्र में हैं। गुप्त मंदिर पांचवी शताब्दी ईस्वी में यह बनाया गया था। वास्तव में यह भारतीय वास्तुकला के शुरुआती नमूनों में से एक है। गुप्त मंदिर प्राचीन भारत की परंपराओं का साक्षी है। यह एक विशाल परिसर में स्थित है जिसमें एक मुकुट सेल्फ, मध्यवर्ती सेल्फ और निचला सेल्फ है। मंदिर मध्यवर्ती स्तर में स्थित है। मंदिर की संरचना में एक ढंका हुआ कंपार्टमेंट और साथ ही एक स्तंभ है जो प्रवेश द्वार पर फैला हुआ है। अब अगला मंदिर आता है तिगवां का विष्णु मंदिर। तिगवा मध्य प्रदेश के कटनी जिले का एक गांव है जहां एक प्राचीन पुरातात्विक स्थल है जिसमें कई हिंदू मंदिरों के भग्नावशेष विद्यमान हैं। मध्य प्रदेश के जबलपुर जिले के समीप स्थित तिगवा नामक स्थान से यह मंदिर मिलता है। इसके गर्भगृह का व्यास लगभग आठ फुट है, इसके जिसके सामने चार स्तंभों पर टिका हुआ है। लगभग सात फुट का एक छोटा मंडप बना हुआ है। स्तंभों के ऊपर कलश तथा कलशों के ऊपर सिंह की मूर्तियां बनाई गई हैं। प्रवेश द्वार के पार्श्वों पर गंगा तथा यमुना की आकृतियां उनके वाहनों के साथ उत्कीर्ण मिलती हैं। अब देखिएगा एरण का विष्णु मंदिर। मध्य प्रदेश के सागर जिले में एरण नामक स्थान पर गुप्त काल में विष्णु का एक मंदिर बना था जो अब ध्वस्त हो चुका है। मंदिर के गर्भगृह का द्वार तथा उसके सामने खड़े दो स्तंभ आज अवशिष्ट हैं। एरण से प्राप्त ध्वंसावशेषों में गुप्तकाल के भगवान विष्णु का मंदिर तथा उसके दोनों तरफ वराह और नरसिंह का मंदिर प्रमुख हैं। वराह की इतनी बड़ी प्रतिमा भारत में कहीं नहीं है। इसके मुख, पेट, पैर आदि समस्त अंगों में देव प्रतिमाएं उत्कीर्ण की गई हैं। विष्णु मंदिर के सामने सैंतालीस फुट ऊंचा गरुड़ ध्वज खड़ा है। इन अवशेषों के समीप अनेकों अभिलेख भग्न शिला पट्टों के रूप में पड़े हैं। अगला मंदिर है भूमरा का शिव मंदिर। मध्य प्रदेश के सतना जिले में भूमरा नामक स्थान से पाषाण निर्मित एक गर्भगृह प्राप्त हुआ है। इसके प्रवेश द्वार पर गंगा यमुना की आकृतियां बनी हुई हैं। इसके द्वार की चौखट भी अलंकरणों से सजाई गई है। मंदिर की छत चपटी है। गर्भगृह के भीतर एक मुखी शिवलिंग स्थापित किया गया है। उसके सामने स्तंभ युक्त मंडप तथा चारों ओर प्रदक्षिणा पथ मिलता है। शिव मंदिर की विशेषता देखिएगा। इस मंदिर का अब केवल गर्भगृह विद्यमान है। इस गर्भगृह के चारों ओर का चबूतरा प्रदक्षिणा प्रद शिक्षा पथ का अवशेष है। गुप्तकालीन मंदिरों के प्राय है सभी लक्षण इसमें हैं। द्वार स्तंभ के दाएं बाएं गंगा और यमुना की मूर्तियां अंकित हैं। मंदिर में एक मुखी शिवलिंग की मूर्ति स्थापित है। इसके गर्भगृह का प्रवेश द्वार और मंडप प्रारंभिक गुप्त मंदिरों की अपेक्षा अधिक अलंकृत है। शिव मंदिर के अलावा भूमरा से विष्णु मंदिर भी प्राप्त हुआ है। उन्नीस सौ अट्ठानवे ईस्वी में के डी वाजपेयी ने एक विष्णु मंदिर तथा मूर्ति की खोज की थी। यहाँ गर्भगृह का अलंकृत अलंकृत द्वार मिला है। द्वार स्तंभों तथा सिरदल पर पूर्ण घट, पत्रावली, नगर प्रमुख, व्याघ्रमुख आदि अलंकरण मिलते हैं। वाराह अवतार, नवग्रह आदि भी द्वार पर अंकित हैं। विष्णु की प्रतिमा मंदिर के पास से ही मिली है। इसके अलावा सतना में खोह, ऊंचेहरा, नागौद तथा जबलपुर में मड्ढी नामक स्थानों से भी गुप्तकालीन मंदिरों के अवशेष प्राप्त होते हैं। देखिएगा देवगढ़ का दशावतार मंदिर। तो उत्तर प्रदेश के ललितपुर, जो प्राचीन झांसी था, जिले में देवगढ़ नामक स्थान से ये मंदिर प्राप्त हुआ है। गुप्तकाल के सभी मंदिरों में देवगढ़ का दशावतार मंदिर सर्वाधिक सुंदर है। ठीक है ना, गुप्तकाल के जितने भी मंदिर हैं उनमें सबसे सुंदर मंदिर देवगढ़ का दशावतार मंदिर है, जिसमें गुप्त मंदिरों की सभी विशेषताएं प्राप्त हो जाती हैं। इसका ऊपरी भाग नष्ट हो चुका है। मंदिर का निर्माण एक ऊंचे एवं चौड़े चबूतरे पर किया गया है। मंदिर के गर्भगृह का प्रवेश द्वार आकर्षक तथा कलापूर्ण है। उसे द्वारपालों, नदी देवताओं आदि की मूर्तियों से सजाया गया है। मंदिरों की दीवारों पर शेष सैया पर शयन करते हुए भगवान विष्णु, नर नारायण, गजेंद्र मोक्ष आदि के सुंदर दृश्य उत्कीर्ण हैं। रामायण तथा महाभारत के कई मनोहारी दृश्यों का अंकन भी इसमें प्राप्त होता है। गर्भगृह के ऊपर पिरामिडनुमा ऊंचा तिहरा शिखर मिलता है। इसके चारों ओर दिशाओं में चत्तेकार कीर्तिमुख अर्थात गवाक्ष तथा उस इसके ऊपर बीच में खरबूजिया आकार का विशाल आमलक बना था। इस प्रकार के एक से अधिक मंजिल वाले प्रसाद को बहुभूमिक कहा जाता था। सबसे ऊपरी मंजिल को अग्रभूमि कहते थे, जिसके ऊपर पाषाण, आमलक तथा एक कलश स्थापित रहता था। इस प्रकार जहां अन्य मंदिरों की छतें सपाट हैं, वहां यह मंदिर शिखर मंदिर का पहला उदाहरण है। शिखर मंदिर का यह मंदिर पहला उदाहरण है। इसे गुप्तकाल के उत्कृष्ट वास्तु का नमूना माना जा सकता है। इसके अनेक तत्वों को बाद के मंदिरों में ग्रहण किया गया है। पर्सी ब्राउन के शब्दों में संपूर्ण भवन अपने अंगों के सटीक नियोजन की दृष्टि से, जो सभी व्यावहारिक रूप से उपयोगी होते हुए भी उच्चतम कलात्मक भावना से परिपूर्ण थे, निसंदेह असाधारण उत्कृष्टता का था।
देवगढ़ के गुप्त मंदिर के समान तक्षण अक्षमता की परिपक्वता एवं परिष्कार से युक्त उच्च स्तरीय कारीगरी बहुत कम स्मारक प्रदर्शित कर सकते हैं। ठीक है, अब आता है अगला भीतरगांव का मंदिर। भीतरगांव का मंदिर उत्तर प्रदेश के कानपुर जिले में स्थित है। इस मंदिर का निर्माण ईंटों से किया गया है। मंदिर एक वर्गाकार चबूतरे पर बनाया गया है। इसका गर्भगृह वर्गाकार है। गर्भगृह के सामने मंडप है। देवगढ़ के मंदिर दशावतार के समान भीतरगांव का मंदिर भी शिखर युक्त है। ठीक है, तो देव देवगढ़ का जो मंदिर था दशावतार वह शिखर युक्त था, वैसे ही भीतरगांव का जो मंदिर है वह भी शिखर युक्त है, जिसका शिखर लगभग सत्तर फुट ऊंचा था। शिखर में चत्तेकार मेहराब बनाए गए हैं। बाहरी दीवारों में बने ताखों में हिंदू देवी देवताओं जैसे गणेश, आदिवराह, दुर्गा, नदी देवता आदि की मृण मूर्तियां रखी गई हैं। साथ ही साथ दीवारों को रामायण, महाभारत एवं पुराणों के विविध आख्यानों से सजाया गया है। संपूर्ण रचना भव्य एवं आकर्षक है। भारत में प्राप्त डाट पत्थर मेहराब का प्राचीनतम उदाहरण होने के साथ साथ भीतरगांव का मंदिर ईंट निर्मित भवन का भी सबसे प्राचीन उदाहरण प्रस्तुत करता है। तो ईंट से निर्मित सबसे भीतर सबसे प्राचीन मंदिर कौन सा है? भीतरगांव का मंदिर। ठीक है, मध्य प्रदेश के रायपुर जिले के सिरपुर नामक इस स्थान से ईंटों द्वारा निर्मित एक अन्य मंदिर प्राप्त होता है, जिसका मात्र गर्भगृह अवशिष्ट है। इसे लक्ष्मण मंदिर कहा जाता है तथा इसका वास्तु भीतरगांव मंदिर के ही समान है। प्रवेश द्वार पर डाट तथा चौखट के ऊपरी गुप्तकालीन अलंकरण उत्कीर्ण मिलते हैं। इसे मंदिर के समीप से ईंटों के बने हुए दो और मंदिरों राम और जानकी मंदिर के अवशेष भी प्राप्त होते हैं। ठीक है, तो देखिएगा इस वीडियो में हमने गुप्तकालीन मंदिरों की विशेषताएं और गुप्त काल के जो प्रमुख मंदिर हैं उनके बारे में जानकारी प्राप्त की। इसी प्रकार से हम आपको और भी चीज़ें पढ़ाएंगे, तो आप बने रहें YouTube channel IndiaOldDays पे।